अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हुआ था और कांग्रेस को नया राष्ट्रीय अध्यक्ष मिल चुका है, जिनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। तो आज हम लोग मल्लिकार्जुन खड़गे के बारे में भी जान लेंगे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जो आप सभी जानते हैं कि एक बहुत पुराना राजनीतिक दल है, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। कुछ पिक्चर आपकी स्क्रीन पर दिख रही होंगी, देखिए ये मल्लिकार्जुन खड़गे हैं और इन्हें गांधी परिवार का काफ़ी करीबी भी माना जाता है। देखिए सोनिया गांधी है, ये मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, ये राहुल गांधी है और ये मल्लिकार्जुन खड़गे है। आपको अगर कांग्रेस के बारे में बताऊं तो आपको मालूम होना चाहिए कि 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए एक संस्थान के रूप में इसकी स्थापना हुई थी और इसके संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम। और इसके पहले कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और आगे चलकर आप देखते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिल जाती है। उसके बाद कांग्रेस एक राजनीतिक दल के रूप में स्थापित हो जाता है। और आप देखेंगे तो कांग्रेस पार्टी ने बहुत सारे प्रधानमंत्री भी दिए हैं। चाहे आप देखिए कि पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात कर लीजिए, या सबसे हाल में 2014 के पहले मनमोहन सिंह को देख लीजिए आप लोग। और कांग्रेस में कई बार देखिए टूट भी हुई है, कई बार आप लोगों को कांग्रेस में टूट भी देखने को मिलेगी। और 2017 से 2019 तक राहुल गांधी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में जैसे ही हार मिली कांग्रेस को, नैतिकता का आधार देते हुए राहुल गांधी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। तब से कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कांग्रेस की लीडर सोनिया गांधी ये पद संभाल रही थी। अगर हम लोग देखिए मल्लिकार्जुन खड़गे की बात करें तो आपको बता दूं कि इनका इनका संबंध किस राज्य से है? कर्नाटक से है। देखिए हमारा प्यारा भारत है और यहाँ आप लोग जाएंगे दक्षिण भारत में तो कर्नाटक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। बेंगलोर इसकी राजधानी है कर्नाटक की। क्या है? कर्नाटक की बेंगलोर इसकी राजधानी है। इसकी सीमा गोवा हो, महाराष्ट्र हो, तेलंगाना हो, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है इसकी सीमा।
और 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं। यहाँ राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। अगर यहाँ का क्षेत्रफल आप लोग देखें ना कर्नाटक का, तो एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका कर्नाटक। मल्लिकार्जुन के पूरे नाम की अगर हम लोग बात करें तो इनका पूरा नाम है मपन्ना मल्लिकार्जुन खड़गे और लोगों के द्वारा इन्हें सोलिल्ला दा सार दरा के नाम से भी पुकारते हैं। सोलिल्ला दा का अनुवाद क्या होता है? बिना हार के नेता के रूप में, यानी कि कहने का मतलब है कि एक जमीनी स्तर से उठ के आए हुए हैं। और आप देखिए कि अगर हम लोग 2019 के लोकसभा चुनाव को छोड़ दें तो अपनी लाइफ में इन्होंने कभी हार का सामना नहीं करना पड़ा और इसीलिए बिना हार के नेता के रूप में भी इन्हें लोग पुकारते हैं। और जन्मतिथि बात करें तो 21 जुलाई 1942 में इनका जन्म होता है, यानी कि आज़ादी के पहले। जन्म इनका कहाँ हुआ था? बारवती बीदर हैदराबाद राज्य में, जो ब्रिटिश भारत में उस समय पड़ता था। अब बीदर आपका कर्नाटक भारत में पड़ता है, कर्नाटक राज्य में। इनके पिता की बात करें तो मपन्ना खड़गे इनके पिता का नाम और साईं बाबा खड़गे इनकी माता का नाम। और कहते हैं कि इनकी माँ की डेथ कम उम्र में ही हो गई थी, इनके 7-8 साल में, तो इन्होंने बहुत संघर्ष किया। इनकी पत्नी की बात करें तो राधाबाई खड़गे इनकी पत्नी का नाम। इनके बच्चों की अगर हम लोग बात करें तो 3 बेटे हैं, 2 बेटियां हैं। उनके बेटे प्रियांक खड़गे एक राजनेता है, पॉलिटिशियन है। उनके बेटे राहुल खड़गे आईटी कंपनियों के सलाहकार के रूप में काम करते हैं। उनकी एक बेटी प्रियदर्शनी खड़गे एक डॉक्टर है। और धर्म की बात करें तो आप देखिए बौद्ध धर्म की तरफ इनका झुकाव है। और मल्लिकार्जुन खड़गे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मानते हैं और अंबेडकर का स्मारकीय कार्य बौद्ध और उनका धर्म है, हमें बौद्ध धर्म की बेहतर समझ प्रदान करता है। आप देखते होंगे कि हमारे जो पहले कानून मंत्री थे, संविधान का जिन्हें आप लोग पिता भी कहते हैं, भीमराव अंबेडकर, इन्होंने अपने अंतिम समय में बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था और ये दलित जाति से आते हैं। और विद्यालय की अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो नूतन विद्यालय गुलबर्गा से इन्होंने दसवीं दसवीं तक की शिक्षा प्राप्त की और government arts and science college Gulbarga से इन्होंने कॉलेज में पढ़ाई की। सेठ शंकर दयाल लाहौटी लॉ कॉलेज से गुलबर्गा से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की, यानी कि बीए किए हुए हैं और आप देखेंगे एलएलबी किए हुए हैं, यानी कि कानून की पढ़ाई भी किए हुए हैं। व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि अब राजनेता हैं, पहले इन्होंने कानून वकील के रूप में भी काम किया है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, आईएनसी से।
और राजनीतिक यात्रा की अगर हम लोग बात करें, इनके राजनीतिक सफर की, तो आप देखेंगे उन्नीस सौ उनहत्तर में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए थे। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। उन्नीस सौ उनहत्तर में वह गुलबर्गा शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बनते हैं। और उन्नीस सौ बहत्तर में खड़गे कर्नाटक में गुरमीत कल विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में चुने जाते हैं। और आपको मालूम होगा कि विधायक के का चुनाव अगर लड़ना होता है तो कम से कम इसमें उम्र रखी गई है पच्चीस साल, और अधिकतर उम्र की कोई सीमा नहीं है, कभी भी तक चुनाव लड़ा जा सकता है। और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र अठारह साल हो चुकी होगी तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, वोट डालने भी आप लोग जाते होंगे। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिहत्तर में उन्हें नगर वित्त जांच समिति का अध्यक्ष चुना गया। खड़गे उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर तक का कर्नाटक के राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार और प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा मंत्री भी रहे। उन्नीस सौ अठहत्तर में वह गुरमीत कल विधानसभा विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में दोबारा चुने गए, फिर से ये विधायक चुने गए। और उन्नीस सौ उन्यासी में वह कर्नाटक सरकार में कैबिनेट मंत्री, ग्रामीण विकास और पर्यावरण पंचायती राज मंत्री रहे। उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ तिरासी तक वह कर्नाटक सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे, राजस्व मंत्री रहे। उन्नीस सौ तिरासी में खड़गे गुरमीत कल विधानसभा क्षेत्र से फिर से विधायक बनते हैं। उन्नीस सौ तिरासी में उन्हें कर्नाटक विधानसभा के सचिव के रूप में नियुक्त किया जाता है। खड़गे उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ पचासी तक कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव के रूप में भी काम करते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ पचासी में फिर से गुरमीत कल विधानसभा क्षेत्र से विधायक बनते हैं और उन्नीस सौ नवासी में गुरमीत कल विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में फिर से चुने जाते हैं। और मल्लिकार्जुन ने उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ बानवे तक कर्नाटक सरकार में कैबिनेट मंत्री रहते हैं, राजस्व, ग्रामीण विकास और पंचायती राज का काम संभालते हैं। और खड़गे ने उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ चौरानवे तक कर्नाटक सरकार में कैबिनेट मंत्री, सहकारिता, बड़े और मध्यम उद्योग के मंत्री के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में फिर से वो विधायक गुरमीत कल विधानसभा क्षेत्र से बनते हैं। खड़गे ने उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे और सन दो हज़ार आठ से दो हज़ार नौ तक कर्नाटक विधानसभा कांग्रेस विधायक दल और विपक्ष के नेता के रूप में भी काम किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह गुरमीत कल विधानसभा से फिर से चुने जाते हैं और मल्लिकार्जुन उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार चार तक कर्नाटक सरकार में गृह बुनियादी ढांचा विकास और लघु सिंचाई मंत्री के रूप में काम किया। और दो हज़ार चार में उन्होंने फिर से गुरमीत कल विधानसभा से चुनाव लड़ा और फिर से चुनाव जीत हासिल की। और उन्होंने दो हज़ार चार से दो हज़ार छह तक कर्नाटक सरकार में कैबिनेट मंत्री, जल संसाधन, लघु और सिंचाई परिवहन मंत्री के रूप में काम किया।
2005 से 2008 तक वह कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में काम किया। 2009 में आप देखेंगे गुलबर्गा लोकसभा क्षेत्र से उन्होंने चुनाव लड़ा और चुनाव जीते भी। और लोकसभा सदस्य की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए चुनाव लड़ना है। और इसका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है और इसमें भी अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई, कभी तक भी आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। 31 मई 2009 से 17 जून 2013 तक वह केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, श्रम और रोजगार मंत्री के रूप में काम किया इन्होंने। 17 जून 2013 से 26 मई 2014 तक वह केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, रेल और सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री के रूप में काम किए। 2014 में वह गुलबर्गा लोकसभा क्षेत्र से पुनः निर्वाचित हुए थे लोकसभा सदस्य। और मई 2014 से मई 2019 तक वह लोकसभा में कांग्रेस संसदीय दल के नेता रहे। सितंबर 2014 से मई 2019 तक खड़गे गृह मामलों की समिति के सदस्य रहे। अक्टूबर 2019 2014 से मई 2019 तक वह विरासत चरित्र के रखरखाव और संसद भवन परिसर के विकास पर संयुक्त संसदीय समिति के सदस्य रहे। और अक्टूबर 2014 से मई 2019 तक वह संसद भवन परिसर में राष्ट्रीय नेताओं और सांसदों की चित्र प्रतिमाओं की स्थापना संबंधी समिति के सदस्य रहे। 20 अक्टूबर 2014 से 2019 तक उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू की 125वीं जयंती मनाने के लिए राष्ट्रीय समिति के सदस्य के रूप में काम किया। जनवरी 2015 से मई 2019 तक वह सामान्य प्रयोजन समिति के सदस्य रहे। मई 2017 से अप्रैल 2019 तक लोक लेखा समिति के अध्यक्ष भी रहे और मई 2017 से अप्रैल 2019 तक उन्होंने लोकसभा के बजट संबंधी समिति के सदस्य के रूप में भी काम किया। 2018 में वह एआईसीसी के महासचिव बनते हैं। 2018 में वह सीडब्ल्यूसी के सदस्य बनते हैं। 2019 में उन्होंने फिर से गुलबर्गा लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा, लेकिन चुनाव हार गए। इस बार पहली बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा। और 2019 वही साल था जब आप देखते थे कि बीजेपी की लोकप्रियता चरम पर थी, मोदी के नाम पर वोट पड़ रहे थे, बड़े बड़े धुरंधर चुनाव हार गए उनके सामने। और फिर आप देखेंगे कि जून 2020 में उन्हें लोकसभा राज्यसभा के लिए चुना गया। और राज्यसभा की बात होती तो आप सभी जानते हैं कि इसमें आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए अगर राज्यसभा का चुनाव लड़ना है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा नहीं होता है, विधायकों के द्वारा होता है, एमएलए के द्वारा होता है। जुलाई 2020 से मार्च 2021 तक वह वाणिज्य समिति के सदस्य रहे। फरवरी 2021 से अप्रैल 2021 तक उन्होंने लोक लेखा समिति के सदस्य के रूप में काम किया। फरवरी 2021 में वह कांग्रेस पार्टी राज्यसभा के नेता बने और 16 फरवरी 2021 को उन्हें राज्यसभा में विपक्ष के नेता के रूप में नियुक्त किया गया। जुलाई 2021 में वह सामान्य प्रयोजन समिति के सदस्य बनते हैं और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल करने के लिए अक्टूबर 2022 में उन्होंने राज्यसभा के विपक्ष के नेता के रूप में अपना इस्तीफा दे दिया था और 19 अक्टूबर 2022 को उन्होंने राष्ट्रीय कांग्रेस का कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, चुना गया है। और अभी भी वर्तमान में ये राज्यसभा सदस्य भी हैं, ये भी याद रखिएगा। इस तरह से ये कहानी है किसकी, मल्लिकार्जुन खड़गे की। अब देखिए कांग्रेस को किस तरह से सफलता मिलती है, क्या होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और हम लोग देखेंगे वक्त को कि कांग्रेस इनके कार्यकाल में कितनी ऊंचाइयों पर जाती है, क्या करती है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग चर्चा कर लेंगे, उसके बारे में भी हम लोग जान लेंगे।